आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कच्चे आलू का बहुत ही टेस्टी कम ऑयल में बनने वाला नाश्ता। तो यहाँ पर ये मैंने एक कच्चा आलू लिया है, कच्चे आलू को छील कर कट कर लिया और धो लिया है। इसे मिक्सी के जार में डाल देंगे और एक ये मैंने ली है हरी मिर्च, इसे भी हम कट करके मिक्सी के जार में डाल देंगे। और साथ ही अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक दो इंच का अदरक का टुकड़ा, इसे भी हमने कट करके डाल दिया है। और अब इसमें जा रही है सूजी। मैंने इसमें टू टेबल स्पून सूजी डाली है। सूजी मोटी या बारीक जो भी आपके पास हो वो आप ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये सूजी पिसकर ही तैयार होनी है। और अब हम इसमें डाल देंगे पानी। अब मैंने इसमें थ्री से फोर टेबल स्पून के करीब पानी डाल दिया है। जार का ढक्कन हमें बंद कर देना है और इसे पीस कर तैयार कर लेना है। आलू में भी काफ़ी पानी होता है, इस वजह से इस स्टेज पर हमें ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। और ये पेस्ट हमने बनाकर तैयार कर लिया है। तो इस पेस्ट को हम निकालेंगे एक बोल के अंदर। अब मैं इसमें कुछ खास चीज़ें और ऐड करूँगी जिससे नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो ये मैंने लिया है बेसन, ये वन फोर्थ कप बेसन है। बेसन हमें बोल में डाल देना है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब इसमें जा रहा है स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच इसमें जा रहा है लाल मिर्च पाउडर। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो लाल मिर्च पाउडर बढ़ा सकते हैं। आधा चम्मच डाल दिया है धनिया पाउडर और दो चुटकी के करीब इसमें जा रहा है हल्दी पाउडर। ये सिर्फ कलर के लिए है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो स्किप करें। एक चौथाई चम्मच ही मैंने डाल दिया है गरम मसाला और ये इसमें जा रहा है दो चम्मच के करीब नींबू का रस। अगर आप नींबू का रस नहीं डालना चाहते तो आप इसमें आधा चम्मच अमचूर पाउडर ऐड करें। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हमने इसे काफ़ी अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। इसमें बिल्कुल भी गुठली नहीं रहनी चाहिए, अच्छे से मिक्स करें। अभी ये जो घोल है ना गाढ़ा है, तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी। तो यहाँ पर टू टेबल स्पून के करीब पानी डाल दिया है और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब ये नाश्ता का घोल तो तैयार हो चुका है, लेकिन नाश्ता को एकदम फ्लफ़ी बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। इसे अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। आप बेकिंग सोडा की जगह इसमें इनो भी डाल सकते हैं, तो दोनों में से जो भी आपके पास हो वो आप इसमें ऐड करें। और अब घोल तैयार करने के बाद मैंने गैस पर रखा है एक तवा और गैस का फ्लेम मैंने लो रखा है। लो फ्लेम पर तवा को अच्छी तरीके से गर्म होने दें और तवा को ऑयल लगाकर आप चिकना कर लें। तवा को मैंने चिकना कर लिया है। अब जो घोल बनाकर तैयार किया था उसमें से हमें थोड़ा सा घोल लेना है और इस तरीके से इसे तवे पर डालना है और इस तरह लैडल घुमाकर इसे गोल शेप दे दें। बहुत ज़्यादा पतला इसे नहीं बनाना है, थोड़ा सा मोटा रखेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा भी मोटा ना करें। इसका शेप आप अपने अनुसार थोड़ा छोटा बड़ा कर सकते हैं। मैंने मीडियम साइज़ का ये नाश्ता बनाकर तैयार किया है। तो एक बार में आपके तवे पर जितने पीसेज आ जाएँ आप उतने इस पर बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये दो पीस बनाए हैं। इस तरीके से आप लैडल से एकदम गोल गोल कर दीजिए इन्हें।
और अब लो टू मीडियम फ्लेम पर इन्हें हम सिकने देंगे। अगर आप चाहें तो इसे कवर कर कर भी सेक सकते हैं, लेकिन मैं बिना कवर करे ऐसे ही इन्हें सेक कर तैयार करूँगी। तो ये देखिए, अब इनका कलर धीरे धीरे चेंज हो रहा है, ऊपर से ये ड्राई होते जा रहे हैं। तो पूरी तरीके से इन्हें ड्राई होने दीजिए और उसके बाद हम इन्हें पलटेंगे। बहुत ही अच्छा ये नाश्ता बनके तैयार होता है, कम ऑयल में बन जाता है। तो यहाँ पर ये ऊपर से बिल्कुल सूख चुके हैं, एकदम ड्राई हो गए हैं और इनका कलर ऊपर से चेंज हो गया है। तो थोड़ा सा मैंने ऊपर ऑयल लगा दिया है और अब हम इन्हें पलट देते हैं। ये देखिए, और अब इन्हें दूसरी तरफ से भी आप सिकने दें। कम ऑयल में बना हुआ टेस्टी हेल्दी नाश्ता है ये। अब दूसरी तरफ से भी इन्हें पलट दीजिए। ये देखिए, दोनों ही तरफ से ये अच्छी तरीके से सेक चुके हैं। कलर आप देख ही सकते हैं, लाइट गोल्डन कलर इनका आ चुका है। अब इन्हें इस तरीके से थोड़ा दबा दबा कर आप सेक लीजिए, जिससे अच्छी तरह ये सेक कर तैयार हो जाएंगे। इसके ऊपर जो जाली आई है उसी से पता लग रहा है कि नाश्ता काफ़ी फ्लफ़ी बना है अंदर से। अब इस नाश्ता को मैंने दोनों तरफ से सेक लिया है, तो इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं और सारा नाश्ता हमें इसी तरीके से बनाकर तैयार करना है। तो आपने देखा ना, मात्र 10 मिनट के अंदर हमने बहुत ही टेस्टी कम ऑयल में बना हुआ नाश्ता तैयार कर लिया। तो आप भी अपने घर पर इस नाश्ता को ज़रूर ट्राई कीजिए। इस नाश्ता को आप सॉस, चटनी, चाय के साथ जैसे भी आपका मन हो वैसे खा सकते हैं। अब आपको इसे तोड़ के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, बहुत ही यमी नाश्ता है। सुबह की भाग दौड़ में झटपट से बनने वाला टेस्टी नाश्ता। अगर आपको नाश्ता रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।